क्या मना आचो मुन्दुरा आशा कोड़ी खुब भालव आचो खुब आनोंद दिन काटाच्चो और खुब मौजाते आचो एई भावी चालिए जाओ बॉस अब ऐसा मुझे लगता है साउमी रियल मी से थोड़ा सा डर रहा है अब ऐसा क्यों कुछ दिन पहले साउमी नहीं लॉंच के आथा चाइना में CC9 और वही फोन रिब्रैंड होके भारत में आया था मी एथी के नाम से उतना सक्सेस नहीं हुआ और उतना बिका भी नहीं ये फ से यानि मी A4 अभी मी A4 का या CC9 Pro का या मी Note 10 का ऑफिशेल एंड कॉंफर्म स्पिक्स क्या है क्या होगा इसका प्राइस कौन से प्राइस में ये लॉंच होगा भारत में और कब तक लॉंच होगा भारत में और आपको क्या Redmi Note 8 Pro लेना है या इसके लिए वेट करना है तो कॉर्जल भारत में लॉंच होगा रियल्मी के तरफ से XT730G और ये साइद कंपिट कर सकता है साउमी का जो CC9 Pro या भारत में आएगा Mi A4 के नाम से और अल्रेड़ी इससी प्राइस में अभी आपको मिलेगा Redmi Note 8 Pro तो क्या आपको वेट करना चाहिए चलिए एक जलक में देख लेते हैं इसका स्पेक्स क्या है यानि Mi A4 इंडिया में Mi Note 10 आपको ग्लोबल देखने को मिल जाएगा और चाइना में CC9 Pro अभी चलिए बात करते हैं इसके डिस्प्ले के बारे में अभी Mi CC9 Pro, Mi A4, Mi Note 10 इसमें आपको मिल जाएगा 6.47 इंचेस का एक फुल HD प्लास डिस्प्ले उपर में छोटा सा एक नौच आपको मिलेगा और सुपर एमॉलेट डिस्प्ले मिलेगा कौनि गोई लग लास फाइप का प्रोटेक्शन मिलेगा पर यहां पर जो आपको डिफ्रेंस मिलेगा वो भईया इसका काब डिजाइन यानि काब डिस्प्ले जो आपको वावे के फोन में मिल जाता है जो आपको Samsung के फोन में मिल जाता है यह जो प्राइस होने वाला है इस फोन का लगबग उम्मीद क्या जा रहा है इस प्राइस में अगर कब डिस्प्ले आपको मिल जाए तो क्या बात है तो यहां पर एक नंबर पर रखूंगा मैं Saomi के यह जो Mi CC9 Pro बात करते हैं आप यहां पर डिजाइन और बील्ट क्वाल्टी के बारे में अब यहां पर भी आपको खतन नाग डिफरेंस देखने को मिलेगा यहां पर यहां पर इपको ग्लास देखने को मिल जाए गा ग्राडियन कलर्स के साथ आएगा और यहाँ पे कॉन्निंगोईला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन भी मिलेगा पर मुझे अच्छा लगा जो साइट का जो फ्रेम होगा वो भी मेटल का होगा तो यहाँ पे यह भी काफी अच्छा लगा मुझे जो साइट में फ्रेम वो भी मेटल और यहाँ पे आपको ग्लास बोडी डिजाइन मिल रहा है कॉन्निंगोईला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन पर पीछे में फिंगर्पिन स्कैनर नहीं होगा साथ में पिंटा कैमरा होगा यानि समझ रहे हो ना पाच कैमरा चलिए आप बात करते हैं यहाँ पे कुछ रैम और रॉम के बारे में अभी यह सुनने में आ रहा है जो मी सीसी नाइन प्रो या मीनो टेन या रेडमी एफोर यह आएगा कुछ अलग डिफ्रेंस के साथ यानि आपको 6 जीवी का वारियेंट मिलेगा 8 जीवी का वारियेंट मिलेगा 12 जीवी का वारियेंट मिलेगा यानि रैम और यहाँ पे 64 120 इस तरह का आपको वारियेंट मिल जाएगा रॉम में पर यहाँ पे सुनने में आ रहा है डेडिकेड माइको SD का स्लॉट भी आपको देखने को मिल जाएगा साथ में Dual 4G Volting का support और native video calling का option भी मिल जाएगा अगर मैं यहाँ पे UI के बारे में बात करूँ और यहाँ पे Android version के बारे में तो यह Android 10 के साथ आएगा, साथ में आपको MiUI 11 देखने को मिल जाएगा और यह चो MiUI 11 मिलेगा, वो आपको Mi Note 10 में मिलेगा, CC9 Pro में मिलेगा पर भारत में साइद यह Android 1 पोग्राम के साथ आएगा, अगर इसका नाम A4 रहा तो चलिए, आप बात करते हैं यहाँ पे sensors की, तो आपको जो Mi CC9 Pro या Mi A4 या Mi Note 10 इसमें आपको हर एक sensors मिल जाएगा, इन डिस्प्ले आपको fingerprint scanner मिलेगा, बहुत fast होगा और face unlocking का features मिलेगा, उपर में आपको IR blaster मिलेगा, और यहाँ पे आपको notification LED light भी मिल जाएगा अभी processor, इस phone में आपको Qualcomm Snapdragon 730G मिल जाएगा, यह यानी G यानी gaming processor तो यहाँ पे no doubt, gaming experience आपको काफी अच्छा मिलेगा, जैसे मैंने यूज किया Redmi K20 730 के साथ, वो तो काफी अच्छा था, और 730G यह तो gamers के लिए ही है यानी PUBG में आपको कोई दिक्कत नहीं होगा, side-by-side यह जो Realme XT730G आ रहा है, इसको भी यह compete करेगा तो मुझे लगता है Redmi Note 8 Pro से, भाई कही न कहीं, यह जो Mi CC9 Pro या Mi A4 यह काफी अच्छा चैन हो सकता है आपके लिए अब यहाँ पे मैं बात करूंगा storage का, यानी UFS 2.1 storage भी मिल जाएगा, UFS 3.0 भी मिल जाएगा, higher variance में LPDDR4X RAM भी मिल जाएगा, USB Type-C मिलेगा, साथ में fast charging का features भी मिलेगा और out of the box आपको 30W का fast charging मिलेगा, जो आपको लगबग एक घंटे में full charge कर देगा, यानी 0 to 100% अभी यहाँ पे और एक चीज़ आपको inform करना चाहता हूं, जो इस phone का एक तम highlight है, यानी highlighting factor है वह इसका camera, पहली बार आपको Pinta cameras देखने को मिल रहा है, साउमी के phone में और वो भी 108MP के साथ, क्याने इमाजिन, 108MP camera आपको primary sensor मिल जाएगा, Mi CC9 Pro या Mi Note 10 या A phone में अभी जो दूस्वा camera होगा, वो 20MP का ultra wide angle lens और यहां पे आपको 12MP का मिल जाएगा एक portrait sensor, यानी depth sensor, आपको 2MP का एक super macro lens मिलेगा, यहां पे आपको 5MP का एक telephoto lens भी मिल जाएगा, dual flash यहां पे दिया गया है और 4K video recording का option भी है, YS है, यानी optical image stabilization और यहां पे YS भी आपको मिल जाएगा सामने में 32MP का मिल जाएगा है, और यहां पे भी आपको YS मिल जाएगा, तो काफी अच्छा लगा, बैटरी 5,260 mm बैटरी यहां पे मिल जाएगा यानी काफी अच्छा होने वाला है आपका battery backup, और यहां पे यह सब मिला के होता है आपका मेरा CC9 Pro, Mi A4 और globally Mi Note 10 अब कब आएगा यह phone, देखे 5th of November को चाइना में launch होने वाला है, उसके बाद globally launch होगा, उसके बाद भारत में आ जाएगा मुझे इतना उम्मीद है, साइद December के महने पे यह आपको देखने को मिल जाए भारत में पर इसका नाम के बारे में कोई भी अब confirmation तो नहीं है, हो सकता है, Mi A4 के नाम से ही आए और इसका price मान के चलिए, इसका जो base variant होगा, वो 20,000 तग आ सकता है अगर 20,000 में यह phone launch होता है भारत में, तो thumbs up for saw me, और कही न कहीं आप आगे जाओगे अगर इस spoon का price 20,000 होगा, तो आपका जो राय, आपका जो comment जरूर कीजेगा, चलिए, धन्यवाद